हेलो स्टूडेंट, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में, जिसमें हम पढ़ रहे हैं August 2023 के करंट अफेयर को। इस करंट अफेयर श्रृंखला के अंतर्गत ये हमारा चौथा मेजर टॉपिक है। इस मेजर टॉपिक के अंतर्गत आज हम पढ़ेंगे सुरक्षा या सिक्योरिटी से संबंधित टॉपिक को। इस टॉपिक का पहला टॉपिक आता है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें defence research and development organisation के बारे में आज हम पढ़ेंगे। देखते हैं कि हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने प्रोफेसर के के विजय राघवन की अध्यक्षता की नौ अध्यक्षता के सदस्यों वाली एक समिति का गठन किया हुआ है। यह समिति डीआरडीओ के कामकाज की समीक्षा करेगी और इसके कार्यों को पुनर्निर्धारित एवं परिभा-, पुनर्परिभाषित भी करने का भी सुझाव देगी। गौरतलब है कि निम्नलिखित कारणों के चलते डीआरडीओ में सुधार करना आवश्यक हो गया है और डीआरडीओ मिशन मोड परियोजनाओं का समय पूरा नहीं कर पा रहा है और इसके परिणामस्वरूप समय लागत में भारी बढ़ोतरी होती है। इस तरह की देरी के कारण उत्पादों की यथोचित समयानुकूल उपयोग नहीं हो पाता और तात्कालिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए आयात पर सहारा लेना पड़ता है। रक्षा स्वदेशीकरण संबंधी ट्रेलेमा के समाधान की आवश्यकता ने भी प्रशासनिक, कार्मिक और वित्तीय प्रणालियों के सुव्यवस्थित आधुनिकीकरण को जरूरी बना दिया है और इसके संदर्भ में जरूरी बना दिया है। तथा यह डीआरडीओ के कामकाजों हेतु उत्तरदायी, उत्तरदायी कारण को समझें कि डीआरडीओ के कामकाज हेतु क्या उत्तरदायी कारण है। इसके अंतर्गत आता है कि यह उन परियोजनाओं में सामंजस्य स्थापित करने में असफल रहा है जिसमें कई एजेंसियां शामिल होती हैं या अलग-अलग समितियों द्वारा अपर्याप्त निगरानी और आवश्यकताओं को बार-बार बदलना, परीक्षण चरण के दौरान अभियंत्रित प्रोटोटाइप में बदलाव की सिफारिश के कारण निर्धारित अवधि और लागत में अत्यधिक वृद्धि होती है। इसका नेक्स्ट कारण आता है कि अनावश्यक घटकों को कार्य करना की पर कार्य करने के अप्रचलित प्रौद्योगिकियों पर अनुसंधान और विकास के कार्य में परिणामस्वरूप प्रयासों की निरर्थकता में बढ़ोतरी होती है और इसके साथ ही इससे मौजूदा प्रौद्योगिकियों या उपकरणों को दोबारा उपयोग की संभावना भी बढ़ जाती है। डीआरडीओ का नौकरशाहीकरण। डीआरडीओ का नौकरशाहीकरण यह डीआरडीओ में परिणाम और निष्पादन की तुलना में तो प्रक्रियात्मक पहलुओं पर अधिक जोर दिया गया है। इस पहलुओं के अंतर्गत यह है इसे एक ऐसे वैज्ञानिक कार्य परिवेश में सृजित करता है जिसमें सावधानी, नियम, समीक्षा, केंद्रीकरण, अल्प संचार आदि का पर अनावश्यक एकाधिकरण और प्रतिस्पर्धा की भी कमी होती है। प्रतिस्पर्धा की कमी के संदर्भ में देखें कि इसमें निजी क्षेत्र को की भागीदारी सीमित, रक्षा प्रौद्योगिकियों में कोई विशेषज्ञता नहीं रखने पर सामान्य नौकरशाहों की मुख्य भूमिका बनी हुई है। इससे डीआरडीओ द्वारा शुरू की गई पहलों में सीमित प्रभावशीलता का भी मुद्दा पैदा होता है।
अब जानते हैं कि डीआरडीओ के बारे में कि डीआरडीओ क्या है। डीआरडीओ के संदर्भ में समझते हैं कि डीआरडीओ रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन का है। यह एक आ, इसका मुख्यालय जो है वह नई दिल्ली भारत में है और यह रक्षा मंत्रालय में अनुसंधान एवं विकास की एक शाखा है जिसका विजन अत्याधुनिक स्वदेशी रक्षा प्रौद्योगिकियों और प्रणालियों के साथ एक राष्ट्र राष्ट्र को सशक्त बनाना है। यह इसका मिशन युद्ध के प्रभाव पर अपने पक्ष में करने के लिए रक्षा बलों को नवीनतम तकनीकी समाधान प्रदान करना, सशस्त्र बलों को अत्याधुनिक हथियार प्रणालियों के उपकरणों से लैस करना है इसके संदर्भ में। अब आता है, अब जानते हैं कि इसके संदर्भ में आगे की राह में देखते हैं कि नई रक्षा प्रौद्योगिकियों, तकनीकों, औद्योगिक कंसोर्टियम में की संरचना का निर्माण करना, जिससे का उद्देश्य रक्षा अनुसंधान एवं विकास, विनिर्माण अवधारणा, रणनीति और संरचना को एकीकृत करना है। इससे रक्षा उद्योग में एक तीसरी शक्ति अर्थात निजी क्षेत्र को बड़े पैमाने पर आकर्षित करने में मदद मिलेगी। इसके साथ ही यह इसके साथ ही यह सशस्त्र बलों की आवश्यक नवाचार में पोषित हेतु आईडेक्स जैसे परिवेश को कंसोर्टियम के अधीन लाना चाहिए। एक शीर्ष निर्णय लेने के लिए संस्था के रूप में रक्षा अनुसंधान एवं विकास परिषद की भी स्थापना की जाएगी, जो क्षमता विकास पर विशेष फोकस करेगी। इसमें प्रसिद्ध सैन्य नेतृत्वकर्ताओं, विज्ञान को भी शामिल किया जाना चाहिए। इसके अंतर्गत सैन्य मामलों के विभाग के भीतर एक नए त्रिसेवा विभाग का भी गठन किया जाना चाहिए और यह कदम क्षमता विकास और रक्षा अनुसंधान एवं विकास एकीकरण की दिशा में रक्षा अनुसंधान के प्रबंधन की निगरानी सुनिश्चित करेगा। इसके प्रक्रियात्मक उपाय को देखें कि इसमें कोई भी संशोधन या सुधार प्रोटोटाइप चरण में ही किया जाना चाहिए। उत्पादन स्तर पर संशोधन से बचना चाहिए। किसी भी चूक से बचने के लिए कई एजेंसियों को शामिल करने वाली परियोजनाओं के प्रभावी सिंक्रोनाइजेशन तंत्र स्थापित किया जाना चाहिए। डीआरडीओ के अनुपयोगी प्रयोगशालाओं और परियोजनाओं को बंद कर देना चाहिए। इससे बड़ी मात्रा में भू परिसंपत्ति प्राप्त होगी जिसका मौद्रीकरण किया जाना चाहिए। इस मौद्रीकरण से प्राप्त धनराशि से एक कोष की स्थापना की जा सकती है जिससे नवाचारों का वित्त पोषण भी किया जा सकेगा इसके संदर्भ में। अब आता है केंद्रीय सशस्त्र बल या केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल के बारे में। यह पुलिस बल हाल ही में हाल ही में जो गृह मंत्रालय के द्वारा, हाल ही में गृह मंत्रालय के द्वारा पिछले तेरह वर्षों में सीएपीएफ के पंद्रह सौ बत्तीस जवानों ने आत्महत्या की। वर्तमान में जानते हैं सीएपीएफ के बारे में क्या होता क्या है। वर्तमान में सात अलग अलग केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल गृह मंत्रालय के अधिकार क्षेत्र के अधीन आते हैं। इसमें सात बल निम्नलिखित हैं, जिसके अंतर्गत पहला आता है बल, पहला बल आता है सशस्त्र सीमा बल। इसका गठन उन्नीस में भूटान में नेप और नेपाल में से लगी भारतीय सीमाओं की सुरक्षा के लिए किया गया था। दूसरा आता है सीमा सुरक्षा बल। इसके अंतर्गत इसका गठन 1965 में किया गया, जो पाकिस्तान और बांग्लादेश के साथ लगने वाली भारतीय सीमाओं की सुरक्षा करते हैं। नक्सल रोधी अभियान, संयुक्त राष्ट्र शांति स्थापना अभियान, आपदा प्रबंधन और सीमा क्षेत्र विकास कार्यक्रमों में भी योगदान करता है। भारत तिब्बत सीमा पुलिस वाले बल के बारे में कैसे भारत चीन सीमाओं की सुरक्षा में उन्नीस सौ बासठ में गठित किया गया था। असम राइफल्स के संदर्भ में देखें कि असम राइफल में यह आ, ब्रिटिश चाय बागानों की सुरक्षा के लिए 1835 में कछार लेवी के रूप में गठित ये गठित किया गया था और इसे 19 हालांकि यह हालांकि यह 1917 में इसका नाम बदलकर असम राइफल्स कर दिया गया था। यह भारत और म्यांमार सीमा की रक्षा करता है। यह दोहरा नियंत्रण है जो प्रशासनिक केंद्रीय गृह मंत्रालय के पास है, जबकि परिचालनात्मक नियंत्रण भारतीय थल सेना के पास है। अब आता है केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के बारे में। इसे विधि के शासन, लोक व्यवस्था और आंतरिक सुरक्षा को बनाए रखने तथा सामाजिक सद्भाव को बढ़ावा देने के लिए उन्नीस सौ उनतालीस में गठित किया गया था। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के बारे में यह कुछ संवेदनशील सार्वजनिक क्षेत्रों में उपक्रमों को एकीकृत सुरक्षा प्रदान करने के लिए उन्नीस सौ उनहत्तर में गठित किया गया था। यह सी I P F के एस एफ के महत्वपूर्ण सरकारी भवनों, स्मारकों, हवाई अड्डों, परमाणु प्रतिष्ठानों, अंतरिक्ष प्रतिष्ठानों और दिल्ली मेट्रो को भी सुरक्षा प्रदान करता है। इसके संदर्भ में इसके प्रमुख इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यह है। अब नेक्स्ट आता है जो सातवां सुरक्षा बल है, इसके अंतर्गत आता है राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के संदर्भ में। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड जो होता है वह विभिन्न आतंकी गतिविधियों से निपटने के लिए एक संघीय आकस्मिक बल के निर्माण हेतु इसे 1986 में गठित किया गया था। इसे यूनाइटेड किंगडम के एस ए एस और जर्मनी के जी एस जी नाइन की तर्ज पर तैयार किया गया है, जिसका मुख्य कार्य देश के किसी भी हिस्से में आतंकवादी के सभी पहलुओं को, गतिविधियों को निपटाना होता है। इसके संदर्भ में आप जानते हैं सी ए पी एफ के समक्ष चुनौतियों के बारे में कि यह कौन-कौन सी चुनौतियां होती हैं। इसके संदर्भ में देखिए कि इसमें पहला आता है कि बड़ी संख्या में पदों की रिक्तियां मौजूदा सैन्य बलों पर बोझ उत्पन्न करती हैं, जिसमें देश की सुरक्षा को भी प्रभावित करती हैं। दूसरा आता है तनाव प्रबंधन की कमी के कारण बड़ी संख्या में आत्महत्या जैसी घटनाएं घटित होती है, साथ ही इसमें कर्मियों के बीच झड़पों की संख्या में भी वृद्धि होती है। तीसरा आता है सशस्त्र बलों को नौकरशाहीकरण और पदोन्नति की दर में गिरावट। सामान्यतः सी ए पी एफ के शीर्ष पदों पर I P S अधिकारियों को नियुक्त किया जाता है। इससे सुरक्षा बलों पर निराशाजनक प्रभाव पड़ता है और उनकी प्रभावशीलता भी प्रभावित होती है। मजबूत आंतरिक शिकायत निवारण तंत्र का मौजूद ना होना, खराब बुनियादी ढांचा जैसे कि सीमा चौकियों पर विद्युत का अभाव, कामकाजी परिस्थितियों के गंभीर रूप से प्रभावित होना, आधुनिक हथियारों की कमी होना राज्यों की मांग के संदर्भ में है।
आधुनिक राज्यों की मांग इसके संदर्भ में सीएपीएफ की प्रमुख चुनौतियां हैं। अब इसके डेटाबेस को देखें तो इस डेटाबेस में सीएपीएफ के स्वीकृत पदों की संख्या 11 लाख है। सीएपीएफ में महिलाओं की जो प्रतिनिधित्व है वह तीन दशमलव छिहत्तर परसेंट है और इसमें जो पद रिक्त है वह तिरासी हजार टोटल पद इसके अंतर्गत रिक्त है। अब आता है सीएपीएफ के बेहतर प्रदर्शन बनाने के लिए निम्नलिखित कदम उठाए जा सकते हैं, जिसके अंतर्गत पहला आता है क्या राज्यों में विशेष बल के संदर्भ में कि यह कानून और व्यवस्था को कुशलतापूर्वक प्रबंधित करने के लिए राज्यों को अपने स्वयं के सैन्य बल का गठन करना चाहिए। ये साथ ही पर्याप्त प्रशिक्षण उपकरण प्रदान करके मौजूदा पुलिस बल को सशक्त करना चाहिए, प्रशिक्षण विधियों को उन्नत बनाना चाहिए, महिलाओं को प्रतिनिधित्व को बढ़ाना चाहिए, अग्निवीरों को शामिल करना चाहिए और शिकायत निवारण होना चाहिए तथा बल को तनाव मुक्त होना चाहिए। इसके संदर्भ में इसके कुछ निम्नलिखित कदम उठाए जा सकते हैं। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है अंतर सेवा संगठन विधेयक 2023 के बारे में। यह संगठन विधेयक हाल ही में अंतर सेवा संगठन विधेयक 2023 को संसद के दोनों सदनों में मंजूरी प्राप्त हो गई। इसके अंतर्गत इसकी पृष्ठभूमि को देखें तो इसकी पृष्ठभूमि के अंतर्गत आता है कि भारत में कई अंतर अलग अलग अंतर सेवा संगठन मौजूद हैं, जिसे अंडमान निकोबार कमान, रक्षा अंतरिक्ष एजेंसी और संयुक्त प्रशिक्षण प्रतिष्ठान आदि आते हैं। वर्तमान में संबंधित सेवाओं की रक्षाकर्मी वायुसेना अधिनियम 1950, थल सेना अधिनियम 1950, नौसेना अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन के प्रावधानों द्वारा शासित होते हैं। हालांकि उपर्युक्त ISO commander in chief officer in command को अन्य सेवाओं से संबंधित कर्मियों पर अनुशासनात्मक या प्रशासनिक शक्तियों के प्रयोग का अधिकार नहीं दिया जाता है। इसके परिणाम स्वरूप आईएसओ ने सेवारत कर्मियों पर अनुशासनात्मक कार्रवाई हेतु कर्मियों को उनकी मूल सेवा इकाइयों में वापस भेजने की आवश्यकता पड़ती है और यह प्रक्रिया अत्यंत बोझिल होती है। इसे पूरा करने में अत्यधिक समय लगता है, साथ ही यह वित्तीय लागतों को भी बढ़ा देती है। अतः इन स्थितियों में आईएसओ ने इन अधिकारियों को उनकी कमान के तहत सेवारत कर्मियों पर नियंत्रण रखने के लिए उन्हें सशक्त बनाने की आवश्यकता पर भी बल दिया हुआ है इसके संदर्भ में। अब आता है कि विधेयकों के प्रमुख प्रावधानों पर नजर डालें तो इसके अंतर्गत पहला आता है, इसके अंतर्गत पहला विधेयक के अंतर्गत पहला जो प्रावधान है उसमें आता है पहला अंतर सेवा संगठन को परिभाषित करना। इसे संयुक्त सेवा कमान सैनिकों को एक दल के रूप में परिभाषित किया गया है और जिसमें वायुसेना अधिनियम 1950, थल सेना अधिनियम 1950, नौसेना अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन या उक्त अधिनियम में से किन्हीं दो सेवारत अधिनियम के कर्मी शामिल होते हैं। इसके अंतर्गत नेक्स्ट पॉइंट आता है कि केंद्र द्वारा आईएसओ के गठन के बारे में कि विधेयकों में आईएसओ के गठन को केंद्र सरकार को दिया गया है। एस तीन सेवाओं थल सेना, नौसेना, वायुसेना में कम से कम दो सेनाओं से संबंधित कर्मियों से युक्त एक आईएसओ का गठन कर सकती है और इसमें संयुक्त सेवा कमान को भी शामिल किया गया।
कमांडर इन चीफ को सशक्त बनाने के संदर्भ में किया विधेयकों को आईएसओ के कमांडर इन चीफ के ऑफिसर इन कमांड को उनकी कमान के अधीन कार्यरत सेवा कर्मियों के अनुशासनात्मक और प्रशासनिक नियंत्रण को अधिकार देता है, चाहे वह किसी भी सीमा में शामिल हो। मौजूदा संगठनों को बनाए रखने के संदर्भ में विधेयकों के अनुसार पहले से मौजूद आईएसओ और उनके संबंधित कमांडर अपने कार्य को जारी रखेंगे। मौजूदा आईएसओ कमा अंडमान एवं निकोबार कमान, रक्षा अंतरिक्ष एजेंसी, रक्षा राष्ट्रीय रक्षा अकादमी इसके अंतर्गत शामिल होती है। केंद्र सरकार के अधीक्षण के संदर्भ में देखें कि इसमें आईएसओ के अधीक्षण करने का प्राधिकरण केंद्र सरकार के पास होता है और ऐसे संगठनों में राष्ट्रीय सुरक्षा, सामान्य प्रशासन तथा जनहित के आधार पर भी निर्देश जारी कर सकता है। केंद्र सरकार के अधीन अन्य बल में कि यह केंद्र भारत में केंद्र भारत में स्थापित और संचालित किसी भी बल को अधिसूचित कर सकता है, जिससे विधेयक पर लागू होगा। मामलों के शीघ्र निपटान और व्यापक एकीकरण में देखें कि यह किए गए प्रावधानों के निर्माण में यह कर सकता है, जिसके कारण यह विधेयकों पर लागू होगा। मामलों के शीघ्र निपटान के संदर्भ में देखें कि यह व्यापक एकीकरण में यह किए गए प्रावधान के मामले में निपटान में तेजी आएगी, जिससे सशस्त्र बल और कर्मियों के बीच में बेहतर एकीकरण ज्वाइंटमैनशिप को सुनिश्चित किया जा सकता है इसके संदर्भ में। अब जानते हैं इससे रिलेटेड सुर्खियों के बारे में पढ़ते हैं, जिसके अंतर्गत पहली सुर्खी आती है कि मोबाइल उपयोगकर्ता सुरक्षा सुधार के बारे में कि संचार मंत्रालय ने दो मोबाइल उपयोगकर्ता सुरक्षा सुधार पेश किए हुए हैं। ये सुधार संचार सारथी पोर्टल के पूरक के रूप में कार्य करेंगे। इसका सुधार देखें कि यह पॉइंट ऑफ सेल पंजीकरण सुधार के संदर्भ में कि लाइसेंस धारकों द्वारा फ्रेंचाइजी एजेंटों वितरकों का अनिवार्य पंजीकरण किया जाएगा, जिससे फर्जी पीओएस को खत्म किया जा सकता है, जिससे धोखाधड़ी करके असामाजिक या राष्ट्र विरोधी तत्वों को सिम जारी कर सकते हैं। केवाईसी में सुधार होगा, जिससे जनसांख्यिकीय विवरण अनिवार्य रूप से प्रिंटेड आधार के क्यूआर कोड को स्कैन करने पर प्राप्त किया जा सकता है। संचार सारथी पोर्टल की मदद से मोबाइल ग्राहक अपने नाम पर पंजीकृत मोबाइल कनेक्शन का पता लगा सकते हैं और चोरी या खोए हुए मोबाइल हैंडसेट की रिपोर्ट कर सकते हैं और उसे ब्लॉक कर सकते हैं इसके संदर्भ में। फिर आता है एकॉस्टिक साइड चैनल अटैक के बारे में कि लैपटॉप के उपयोग से एकॉस्टिक साइड चैनल अटैक के दायरे को बढ़ा दिया गया। ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि लैपटॉप के सभी मॉडल में एक जैसा कीबोर्ड होता है, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सक्षम डीप लर्निंग द्वारा विश्लेषण को आसान बनाता है। ए एस सी ए एक प्रकार की साइबर अटैक है, जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग करके बटन दबाए जाने से उत्पन्न ध्वनि के विश्लेषण द्वारा पासवर्ड को डिकोड किया जा सकता है। साइड चैनल अटैक एन्क्रिप्शन विधि में उपयोग की जाने वाली सहायक प्रणालियों में विश्लेषण के आधार पर क्रिप्टोग्राफिक एल्गोरिथम को हैक करने का एक तरीका होता है। सहायक प्रणालियों में विद्युत चुम्बकीय तरंग, बिजली की खपत, कीबोर्ड ध्वनि, प्रिंटर आदि शामिल होते हैं इसके संदर्भ में।
अब आता है Spike non line of sight anti tank guided missile के बारे में। यह मिसाइल भारतीय वायुसेना को Israeli Spike non line of sight anti guided missile प्राप्त हो गई है। यह missile Spike N O N L O S में रूसी मूल के M I seventeen V five helicopters के बेड़े के साथ एकीकृत किया जाएगा। इसे Israeli company Rafael advance defence system के विकसित और डिजाइन किया गया। स्पाइक मिसाइलों की छठी पीढ़ी से संबंधित है। इसकी विशेषताओं को देखें तो यह लंबी दूरी के पहाड़ों के पीछे छिपे शत्रु के ठिकाने को नष्ट करने में सक्षम होती है। इसकी मारक क्षमता 25 किलोमीटर होती है। यह धागों और भूल जाओ प्रणाली के सिद्धांत पर कार्य करती है और यह सामरिक सुस्पष्ट निर्देशित मिसाइल है। इसमें इलेक्ट्रो ऑप्टिकल, फाइबर ऑप्टिकल प्रौद्योगिकियों का भी उपयोग किया जाता है इसके संदर्भ में। अब आता है Swati weapon locating radar mountain के बारे में कि यह भारतीय वायुसेना, भारतीय सेना में दुश्मन की आर्टिलरी का पता लगाना और अपने लड़ाकू क्षमता को बढ़ाने के लिए Swati W L, W L R M को शामिल किया गया। यह एक अत्याधुनिक इलेक्ट्रॉनिकी स्केच्ड फेस्ड एरे रडार है जिसे विशेष रूप से पहाड़ी और अत्यधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में कार्य करने के लिए डिजाइन किया गया। यह बेंगलुरु स्थित भारतीय इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड द्वारा विकसित किया गया और स्वाति रडार एक अन्य वर्जन डब्ल्यू एल आर प्लान होता है। W L R M mortar, rocket launcher आदि का पता लगाने, ट्रैक करने के लिए एडवांस सिग्नल प्रोसेसिंग तकनीकों का उपयोग करता है। साथ ही यह सटीक आर्टिलरी हमले के लिए फाइबर ट्रांजेक्टरी गोला, मोर्टार आदि दागने के लिए सटीक दिशा का भी पता लगाता है। इसकी विशेषता यह भी है कि यह कहीं भी ले जाया जा सकता है और तुरंत तैनात किया जा सकता है। विशेषताएं इस रडार को सेना की बदलती परिचालन आवश्यकताओं के अनुरूप कार्य करने के सक्षम बनाती हैं। अब आता है अस्त्र मिसाइल के बारे में कि हल्के लड़ाकू विमान तेजस ने से अस्त्र मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है। यह मिसाइल बियॉन्ड विजुअल रेंज वाली एक हवा से हवा मार करने वाली सक्षम है तथा यह डीआरडीओ ने इसे स्वदेशी रूप से विकसित किया हुआ है। इसकी रेंज एम के फर्स्ट संस्करण में 80 से 110 किलोमीटर है और एम के टू संस्करण में 160 किलोमीटर है। इसकी ऊंचाई 20 किलोमीटर है और इसकी अधिकतम गति मैक 4.5 तक इसकी औसत अधिकतम गति है। अब आता है थ्री डी प्रिंटिंग बम के बारे में। थ्री डी प्रिंटिंग बम हाल ही में यूक्रेन में गोला बारूद की कमी से निपटने के लिए गोला बारूद की कमी से निपटने और उनकी जवाबी कार्रवाइयों को जारी रखने के लिए थ्री डी प्रिंटिंग बमों का निर्माण करने का फैसला लिया गया। यूक्रेन के हथियार निर्माता गोला बारूद की तात्कालिक कमी को पूरा करने के लिए विनिर्माण के विभिन्न मॉडलों की तलाश कर रहे हैं और देश और विदेश में प्रचलित थ्री डी प्रिंटेड मॉडल उनमें से एक रहा। एक स्वचालित मशीन का उपयोग करके पहले इनके आवरणों का निर्माण किया जाता है और फिर युद्ध के मैदान में उपयोग करने के पहले इन्हें सी फोर विस्फोटकों या छर्रों में भर दिया जाता है।
इन बमों को कैंडी बम के नाम से भी जाना जाता है। कैंडी बम वे बम होते हैं जो सस्ते और प्रभावी होते हैं और इसके अलावा यह विभिन्न आकारों में आसानी से निर्मित किए जा सकते हैं, जो ड्रोन ऑपरेटर्स को एक दिए गए मॉडल की पेलोड क्षमता का सर्वोत्तम उपयोग करने में भी मदद करते हैं। अब आता है सैन्य अभ्यास के बारे में कि सैन्य अभ्यास के संदर्भ में कौन-कौन से सैन्य अभ्यास है। जैसे पहला सैन्य अभ्यास आता है आइस, आइस आई आस ओस इंडेक्स के बारे में। यह इंडेक्स 2023 में किया गया और यह भारतीय वायु, भारतीय नौसेना और रॉयल नौसेना के बीच आयोजित एक द्विवार्षिक समुद्री अभ्यास है। ब्राइट स्टार 23 के बारे में, यह मिस्र में आयोजित एक द्विवार्षिक बहुपक्षीय त्रिसेना अभ्यास है जो भारतीय वायुसेना इसमें पहली बार हिस्सा ले रही है और इसमें भाग लेने वाले अन्य देशों में संयुक्त राज्य अमेरिका, सऊदी अरेबिया, ग्रीस और कतर शामिल होते हैं। यहाँ पर हमारा यह टॉपिक सिक्योरिटी से रिलेटेड टॉपिक फिनिश होता है। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे और भी इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।